तो दोस्तों instagram story me photo पर गाना कैसे लगाया जाता है और उसके बाद उस स्टोरी को म्यूज़िक के साथ कैसे गैलरी में save कर सकते हैं ताकि उस स्टोरी को हम सभी दूसरे प्लेटफॉर्म पर भी शेयर कर पाएँ। तो दोस्तों अगर आप सभी ने भी ट्राई किया था, अपनी instagram story को डाउनलोड किया था, लेकिन उसमें म्यूज़िक है जो स्टोरी में नहीं आ रहा था, तो आज हम सभी इस वीडियो में बहुत ही आसानी से सीखने वाले हैं कैसे instagram story को म्यूज़िक के साथ save कर सकते हैं अपनी मोबाइल गैलरी में। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आप सभी ने स्टोरी के सेक्शन में क्लिक कर लेना है और जिसके बाद आप सभी ने मोबाइल गैलरी को ओपन कर लेना है। तो यहाँ से आपने अपनी उस photo को सिलेक्ट करना है जिस पर आप सभी गाना लगाना चाहते हैं और इस स्टोरी को आप सभी अपनी गैलरी में भी save करना चाहते हैं म्यूज़िक के साथ। तो अभी हम सभी अपनी इस photo पर गाना लगाएंगे, उसके लिए आप सभी को ऊपर ही ये वाला ऑप्शन मिल जाता है। अभी हम सभी इस पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद यहाँ पर आप सभी को म्यूज़िक का ये वाला ऑप्शन नज़र आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद यहाँ पर इंस्टाग्राम में जितने भी गाने हमें दिए जाते हैं सभी आपको नज़र आ जाएंगे। और इसके साथ आप सभी ब्राउज़ पर क्लिक करके यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी म्यूज़िक यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी म्यूज़िक को सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पर सर्च म्यूज़िक बार पर क्लिक करके आप सभी किसी गाने को यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ से मैं किसी भी गाने को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कॉपीराइट ना आ जाए इसलिए मैंने म्यूज़िक म्यूट कर दिया है, लेकिन आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर म्यूज़िक है जो प्ले हो रहा है। और उसके बाद नीचे से आप सभी अपने हिसाब से लाइन कहाँ से चाहते हैं आपकी फ़ोटो पर प्ले हो, तो आपने यहाँ से उसे सिलेक्ट है जो यहाँ से कर लेना है। और उसके बाद ऊपर डन पर क्लिक कर देंगे, जिसके बाद नीचे से आप सभी ने इसे अपनी स्टोरी में शेयर कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी स्टोरी शेयर हो गई है और साथ में म्यूज़िक भी प्ले हो रहा है। अभी आपने क्या करना है, नीचे थ्री डॉट्स पर क्लिक करके यहाँ से कॉपी लिंक आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा, इस पर क्लिक करके आपने अपनी स्टोरी के लिंक को यहाँ से कॉपी कर लेना है। यहाँ पर लिंक कॉपी हो गया है, जिसके बाद अभी आप सभी को एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके बाद ही आप अपनी स्टोरी को म्यूज़िक के साथ गैलरी में save कर सकते हैं। आपने प्ले स्टोर ओपन करना है अपने डिवाइस में और यहाँ पर इस ऐप को सर्च कर लेना है, जिसके बाद आपने इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद हम सभी इसे ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आप सभी जैसे ही इसे ओपन करेंगे, यहाँ पर ऑटोमेटिक है जो स्टोरी का लिंक है जो पेस्ट हो जाएगा और आपकी प्रोफाइल में जो भी स्टोरी लगी होगी आपको यहाँ पर दिखेगी। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं इस स्टोरी को अभी हमने अपनी प्रोफाइल में लगाया था। तो यहाँ पर आपको नीचे ही डाउनलोड का ये ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद हमारी स्टोरी है जो यहाँ पर डाउनलोडिंग होना शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने गैलरी ओपन कर ली है, आप सभी देख सकते हैं गैलरी में हमारी स्टोरी save हो गई है और साथ में म्यूज़िक भी इस स्टोरी पर आ रहा है। तो दोस्तों आप सभी भी इस प्रोसेस को यूज़ करके अपनी instagram story को म्यूज़िक के साथ गैलरी में save कर सकते हैं। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो भी हेल्पफुल रही होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।